हेलो बच्चों, आज हम देखेंगे कक्षा नौवीं के हिंदी विषय के महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि ब्रिज कोर्स से संबंधित है और ये आपकी प्रश्न बैंक, जो प्रश्न बैंक आपके कक्षा नौवीं की जारी हुई है उसमें से लिए गए हैं। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। कक्षा नौवीं हिंदी का जो है ब्लूप्रिंट हम पहले ही समझ चुके हैं। तो यहाँ पर जो ब्रिज कोर्स दे रखा है तो ब्रिज कोर्स में से 25 अंक के क्वेश्चन आने वाले हैं, जिसमें दो अंक के दो क्वेश्चन, तीन अंक के दो क्वेश्चन होंगे और पाँच अंक का एक क्वेश्चन होगा जो कि पत्र लेखन है और एक निबंध आएगा। तो हम यहाँ पर से शुरू करते हैं दो अंक ये प्रश्न से और ये आपके ब्रिज कोर्स से संबंधित क्वेश्चन है। तो प्रश्न पहला है, निम्नलिखित तत्सम और तद्भव शब्दों को पहचान कर लिखिए। तो यहाँ पर हमें तत्सम और तद्भव शब्दों को पहचान कर लिखना है। तो आपको पता ही होगा कि तत्सम शब्द कौन से होते हैं और तद्भव कौन से, हमने ब्रिज कोर्स में पढ़े हैं। तो तत्सम शब्द वे होते हैं जो सीधे संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में ले लिए जाते हैं, जबकि तद्भव शब्द वे शब्द होते हैं जो संस्कृत से परिवर्तित होकर हिंदी में आते हैं। तो यहाँ पे तत्सम शब्द है हस्त, भित्ति, स्वप्न, मृत्तिका, शाक, चंद्र और श्रृंखला। और तद्भव शब्द जो है वो है मिट्टी, साग, मोर, भीत, समुद्र, झरना, हाथ, कोयल और गोर। ठीक है, तो ये तद्भव शब्द है। तो यहाँ पर जो ऊपर दिए गए शब्द है इनमें से ही हमें छांट कर लिखना था कि तत्सम शब्द कौन से हैं और तद्भव शब्द कौन से हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो तत्सम और तद्भव अलग-अलग छांट कर लिख दिए हैं। उसी प्रकार आगे जो तत्सम शब्द हैं वो है हस्ती, विद, अग्नि, मृग। ठीक है, तो ये तत्सम शब्द है। और इसी प्रकार तद्भव शब्द और जो दे रखे हैं वो है सपना, चांद, पात, मछली, कान, हिरन, सूरज, माता, पिता और पूत। तो ये तत्सम और तद्भव शब्द हैं। इसके आगे जो प्रश्न नंबर अगला दे रखा है, ठीक है, ये जो तत्सम और तद्भव शब्द थे जो हमने अलग-अलग करके लिख दिए हैं। और यहाँ पर तत्सम और तद्भव से संबंधित क्वेश्चन भी आ सकता है कि तत्सम शब्द कौन से होते हैं, तद्भव कौन से। अब प्रश्न नंबर जो अगला है, प्रश्न नंबर जो दूसरा है, पेड़ पौधे हमारे लिए किस प्रकार फायदेमंद है। तो इसका उत्तर है, पेड़ पौधे हमें शुद्ध हवा, फल, फूल व औषधि प्रदान करते हैं तथा हमें, ठीक है, पेड़ पौधे हमें शुद्ध हवा, फल, फूल व औषधि प्रदान करते हैं तथा ठंडी छाया व परोपकार करने की प्रेरणा भी देते हैं। तो इसका उत्तर आप अपने अनुसार भी लिख सकते हो कि पेड़ पौधे हमारे लिए किस प्रकार फायदेमंद है। इसके बाद प्रश्न नंबर तीसरा है, हमें पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए। तो इसका उत्तर है, हमें पर, अपने पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए निम्न कदम उठाने चाहिए। पहला, वृक्ष को काटना नहीं चाहिए हमें।
और दूसरा है नए वृक्ष लगाना चाहिए, फिर लगे हुए पेड़ों की सुरक्षा करनी चाहिए और सभी को पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए संदेश देना चाहिए। तो इस प्रकार ये प्रश्न नंबर तीसरा है और इसके उत्तर भी आप अपने अनुसार भी लिख सकते हो। ब्रिज कोर्स जब हमने पढ़ा था तो हमने इस तरह के प्रश्न भी करे थे और यदि आपका ब्रिज कोर्स से, से संबंधित कोई वीडियो छूट गया है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। आपको ब्रिज कोर्स से संबंधित और भी क्वेश्चन मिल जाएंगे जो कि आपके एग्जाम के अनुसार इम्पोर्टेंट है। और यहाँ पर पर्यावरण से संबंधित, वृक्षों की सुरक्षा से संबंधित, पेड़ पौधों से संबंधित क्वेश्चन भी आ सकते हैं और इसके साथ ही यहाँ पे जल संरक्षण से संबंधित क्वेश्चन भी आ सकता है। ये यहाँ पर उदाहरण के रूप में प्रश्न दे रखे हैं। अब प्रश्न नंबर जो चौथा यहाँ दे रखा है, निम्नलिखित शब्दों की संधि कीजिए। तो यहाँ पे शब्दों की संधि करनी है। पहला है तथा धन एव, तो यहाँ पे नीचे दे रखा है तथा धन एव का हो जाएगा तथेव, पो धन अक से पावक, सुधन आगत से स्वागत, सूरधन ईश से सुरेश और देवधन आलय से हो जाएगा देवालय। तो इस प्रकार यहाँ पर हमें संधि करके लिखने हैं। तो संधि आपके कोर्स में है, ठीक है। तो संधि के बाद यहाँ पर अगला जो प्रश्न है, प्रश्न नंबर पांचवा, निम्न शब्दों का संधि विच्छेद कीजिए। तो संधि करने के बाद संधि विच्छेद से संबंधित संधि विच्छेद से संबंधित क्वेश्चन है। तो यहाँ जो संधि विच्छेद के लिए शब्द दे रखे हैं वे है सरलार्थ, देवर्षि, नारश, नारीश्वर, निर्धन और यद्यपि। तो पहला जो है सरलार्थ, इसका संधि विच्छेद होगा सरल धन अर्थ, ठीक है, सरल धन अर्थ। दूसरा है देवर्षि, तो इसका संधि विच्छेद होगा देव धन ऋषि, देवर्षि। तीसरा नारीश्वर, इसका संधि विच्छेद हो जाएगा नारी धन ईश्वर। और निर्धन, इसका हो जाएगा निह धन धन, यह विसर्ग संधि का उदाहरण है क्योंकि नी के पीछे दो बिंदु है जो कि विसर्ग है। और इसी प्रकार यद्यपि, इसका संधि विच्छेद हो जाएगा यदि धन अपि, यद्यपि, ठीक है। अब अगला जो क्वेश्चन है प्रश्न नंबर छः, निम्नलिखित पंक्तियों में अलंकार छांट कर लिखिए। तो यहाँ पे चार पंक्तियां दे रखी है, क ख ग और घ, और इसमें हमें अलंकार छांट कर लिखना है। तो पहली है कूके लगी कोयले कदम्ब पे बैठी डेरी। तो इसमें जो है कौन सा अलंकार है, तो इसमें है अनुप्रास अलंकार है, ठीक है, अनुप्रास अलंकार है क्योंकि यहाँ क वर्ण की आवृत्ति हो रही है। कूके में, कोयले में, कदम्बन में क वर्ण की आवृत्ति हो रही है। और जब भी जिस अलंकार में किसी एक वर्ण की आवृत्ति होती है तो वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। दूसरा है मैया में तो चंद्र खिलौना ले हो, ठीक है, तो यहाँ पे चंद्रमा की तुलना खिलौना से कर दी गई है और यहाँ पर चंद्रमा को खिलौना ही बोल दिया गया है, इसलिए यहाँ रूपक अलंकार है, ठीक है। कौन सा है? रूपक अलंकार है। मैया में तो चंद्र खिलौना लेहो में रूपक अलंकार है। और अगला जो ग वाला है, पीतर पात सरिस मन डोला। पीतर पात सरिस मन डोला जो ग वाला है, इसमें पत्ते के समान मन डोला ऐसा बताया गया है और यहाँ पर समानता बताई गई है, ठीक है, समानता बताई गई है, इसलिए यहाँ पर उपमा अलंकार होगा, उपमा अलंकार होगा। और उसी प्रकार जो घ वाला है, तू मोहन के उर्वशी हवे उर्वशी समान, तो यहाँ पे उर्वशी और उर्वशी दो बार ये शब्द आए हैं और दोनों ही बार इनका अर्थ अलग है, इसलिए यहाँ पर यमक अलंकार है, ये यमक अलंकार का उदाहरण है। अगला जो है प्रश्न नंबर सातवां, दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो यहाँ पर्यायवाची शब्द हमें लिखना है। हरि, तो यहाँ पे हरि जो है, हरि के दो पर्यायवाची है, ईश्वर और भगवान। भूमि, भूमि के दो पर्यायवाची है, वसुधा और धरा, ये दो पर्यायवाची भूमि के हैं। और इसी प्रकार है माँ, तो माँ के दो पर्यायवाची है, माता, जननी। भाई, भाई के दो पर्यायवाची है, भ्राता और तात। तन, तन के दो पर्यायवाची है, काया और शरीर। और धन, धन के पर्यायवाची है, माया और अर्थ। अब अगला जो प्रश्न नंबर आठवां है, इन्हें शुद्ध कीजिए और वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो यहाँ शुद्ध करना है और वाक्यों में प्रयोग करना है। तो पहला जो शब्द है प्रस्ताव, ठीक है, प्रस्ताव, घृणा, शीर्षक, सम्राट शब्द दे रखे हैं। तो प्रस्ताव का जो शुद्ध रूप होगा, साथ में इन्हें वाक्यों में प्रयोग भी करना है जो कि आप अपने अनुसार कर सकते हो। तो पहला जो प्रस्ताव का शुद्ध होगा प्रस्ताव, और वाक्यों में प्रयोग हो जाएगा आज विधानसभा में प्रस्ताव रखा गया, आज हमारी स्कूल में नया प्रस्ताव रखा गया, आप ऐसा भी लिख सकते हो। दूसरा है घृणा, तो इसका शुद्ध है घृणा, हमें दुष्टों से घृणा नहीं करनी चाहिए या हमें गरीबों से घृणा नहीं करनी चाहिए, लिख सकते हैं हम। फिर है अगला शीर्षक, ठीक है, शीर्षक, इस पाठ का शीर्षक बताइए, ऐसा लिख सकते हैं। और सम्राट, सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म अपना लिया, इस प्रकार हम वाक्यों में प्रयोग कर सकते हैं। अगला जो प्रश्न नंबर नौवां है, अपने स्वादानुसार पसंदीदा भोज्य पदार्थों को तीन वर्गों में विभाजित कीजिए। तो हमें तीन वर्गों में विभाजित करना है, मीठा, नमकीन और खट्टा। ठीक है, अपने स्वादानुसार इन्हें करना है। तो मीठा, नमकीन और खट्टा, तो यहाँ पे हो सकता है आपको शब्द दे दिए जाए और फिर करने को कहा जाए तो मीठा में आ जाएगा गुलाब जामुन, हलवा, रसमलाई, बर्फी। नमकीन में सेव, चूड़ा, नमकीन पूरी, मठरी और खट्टा में हो जाएगा सांभर, इमली की चटनी, केरी का अचार और रायता। तो इस प्रकार ये प्रश्न बैंक के क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ब्रिज कोर्स के क्वेश्चन थे। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन तुरंत।